हिमाचल के कांगडा के आते मंड शेत्र में गन्य की कटाई का काम जोरों से शुरू हो चुका है किसानों द्वारा गन्य की कटाई कर शुगर मिलों में पहुंचाया जा रहा है जहां एक तरफ गन्य की कटाई से किसानों में फसल के कटने के बाद आमदनी का खुश्वनुमा एहसास है तो दूसरी तरफ किसानों में रोश भी व्याक्त है इस शेतर के किसानों का कहना है कि इंदोरा का मंड शेतर पंजाब से सटा हुआ है हिमाचल प्रदेश का ये उब जाओ शेत्र है यहां भरपूर मात्रा में फसले उगाई जाती है ऐसी ही एक फसल है गन्ना जो इस शेत्र में भरपूर मात्रा में पानी होने के कारण उगाई जाती है लेकिन इस शेत्र में कोई भी चीनी मिल नहीं होने के कारण यहां के किसानों को अपना गन्ना पंजाब में जाकर बेचना पड़ता है पंजाब की चीनी मिलों में हिमाचल के किसानों को तवज्जों ना मिलने के कारण उनका गन्ना कई कई दिन मिल के बाहर ही पड़ा रहता है कांगडा से समाध दाता दोलेश चोहान की रिपोर्ट दाता है कि बहुत मुश्किल होता है तो सरकार से नरोद है कि मंड कि सेत्र में गन्य के मिल लगाई जाए और एक रासन की मंडी लगाई जाए ताकि जिमदारां को किसाना को इसकी यह जो जो है दूर हो जाएं ऐसे ही लेटेश को बरेपाने के लिए बेल इकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइफ, शेर और सब्सक्राइब करें घंडे वाल बंक्वेट एंटर्प्राइब